photoshop 7.0 वैसे तो ये एक फोटोशॉप का ओल्ड वर्जन है, स्टार्टिंग का वर्जन है और अभी ये एकदम फ्री है, इसको आपको परचेज करना नहीं पड़ता और ये बहुत ही हल्का सॉफ्टवेयर है। हल्का माने तो आप इसको ड्यूल कोर पीसी में भी इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके लिए कोई आपको बहुत ही ज़्यादा हाई फाई पीसी नहीं चाहिए होता। आज मैं आपको बताऊंगा photoshop 7.0 को आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में कैसे इंस्टॉल करेंगे। अच्छा, यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूं, photoshop 7.0 कोई मैंने बताया है कि कोई बड़ा वर्जन नहीं है जो अब आ रहे हैं फोटोशॉप CC 2019 18, ठीक है। ये एक ओल्ड वर्जन है, हो सकता है आप इसे इंस्टॉल करना जानते भी हो, बट लेकिन जो बिगनर्स हैं, जो भी फोटोशॉप सीख रहे हैं या कंप्यूटर सीख रहे हैं, जो ग्राफिक डिज़ाइन बनना चाहते हैं, तो उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है कि वो फोटोशॉप को कैसे इंस्टॉल करेंगे 7.0 को। हाँ, एक बात और आपको मैं बताऊंगा, अगर आप फोटोशॉप सीखना चाहते हैं तो अगर आप 7.0 से ही स्टार्ट करें तो होगा, मतलब आप जल्दी चीज़ों को सीख पाएंगे, ठीक है ना। फिर आप एक बड़े वर्जन पर काम कर सकते हैं, आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। अगर आप सीखने में थोड़ा कमज़ोर हैं तो मैं यही कहूँगा आप कि आप 7.0 से ही स्टार्टिंग करें, ठीक है। 7.0 फोटोशॉप कोई छोटा नहीं है, ठीक है ना। आज भी जो ग्राफिक डिज़ाइनर हैं, जो काफ़ी सालों से काम कर रहे हैं, वो photoshop 7.0 पर ही काम करते हैं। मैंने देखा है खुद, 7.0 आप बहुत कुछ कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं बताऊंगा आपको कैसे आप 7.0 को इंस्टॉल करेंगे अपने लैपटॉप या पीसी में फ्री में, ठीक है। और यहाँ पे आपको किसी भी तरह का इसको परचेज करना नहीं पड़ता, ना ही कोई अपडेट होता है, बिल्कुल आराम से आप इसे यूज़ कर सकते हैं फ्री माइंड होके। Download कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। देख रहे हैं आप, डेस्कटॉप पर रखा हुआ है मैंने। एक्सट्रैक्ट करेंगे जैसे पहले की तरह, एक्सट्रैक्ट फाइल कर लेते हैं यहाँ से, ये तो आपको पता ही है। यहाँ से ओके करेंगे, एक्सट्रैक्ट फाइल हो चुकी है, ये आ गया हमारा फोल्डर। अब इसको साइड में कर देते हैं, एक बार रिफ्रेश करता हूँ, ये रहा photoshop 7.0। ओपन कर लेता हूँ फोल्डर को, ये आ गया। इसी के अंदर हमारा सब कुछ है, सेटअप, सीरियल नंबर, और यहीं से हमें इसे इंस्टॉल करना है। अच्छा देखिए, यहाँ पर वैसे मेरा नेट ऑफ है, ठीक है। क्या होता है, हम अपर वर्जन जो इंस्टॉल करते हैं अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में, फोटोशॉप का हो, कोरल ड्रॉ का हो, इलस्ट्रेटर हो, ठीक है, कोई भी सॉफ्टवेयर हो, तो हम उसको इंस्टॉल करते हैं तो हमें अपना नेट जो है वो बंद करना पड़ता है, एंटीवायरस भी डिसेबल करना पड़ता है। पर मुझे नहीं लगता इसमें ऐसा कुछ भी है, ठीक है। वैसे तो मेरे यहाँ पर नेट ऑफ है, अगर आप चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो आपकी मर्जी है, इसमें कोई भी इशू नहीं है। मैंने आपको बता दिया, ये एकदम बिल्कुल फ्री हो चुका है सॉफ्टवेयर, ठीक है, और है बड़े काम का, बहुत सॉफ्ट किसी भी पीसी में आप इसको install कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। ओपन किया फोल्डर, सेटअप, ये देखिए इस तरह से आपको एक सेटअप मिलेगा। सबसे पहले इसे हम दोस्तों रन करेंगे, ठीक है। राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे install करेंगे। रन कर दिया। अब यस, स्टार्ट हो गया है। अभी हमसे यहाँ पर अपना सीरियल नंबर मांगेगा, तो पहले इसे करते हैं यहाँ से नेक्स्ट, ओके, नेक्स्ट। अब यहाँ से आप जानते ही हैं एक्सेप्ट करना है हमें, एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब ये देखिए, अब यहाँ पर हमें अपना सीरियल नंबर डालना है, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, आपको यहाँ पर जो आप ये देख रहे हैं, यहाँ पर जब आप photoshop 7.0 अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में install करेंगे तो आपको अगर यहाँ पर कुछ भी इस तरह से दिखे, ये देखिए मैं इसको अभी डिलीट कर रहा हूँ, ये मैं इसको यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ, तो उसमें आपको क्या करना है, तो चलिए पहले सीरियल नंबर लेके आते हैं। इसको मिनिमाइज़ करता हूँ यहाँ से। सीरियल नंबर कहाँ है, ये रहा, ओपन कर लेते हैं। ये रहा हमारा सीरियल नंबर। यहाँ से इसे कॉपी कर लूँगा, राइट क्लिक करके यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। आप कीबोर्ड से भी अपना Ctrl+C press करके कॉपी कर सकते हैं। चलिए दोबारा से आ जाते हैं अपने सेटअप में। ये रहा हमारा सेटअप। अब क्या होगा, अगर आप यहाँ पर सीरियल नंबर सीधा पेस्ट कर देंगे और नेक्स्ट करेंगे तो install नहीं होगा। मैं दिखाता हूँ आपको। राइट क्लिक करके पेस्ट करता हूँ, आ गया। नेक्स्ट करता हूँ, ये देखिए ये नहीं होगा। अब ओके करेंगे। अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पर भी आपको कोई ना कोई वैल्यू डालनी होगी, कुछ भी डाल सकते हैं आप। मैं अपने कीबोर्ड से कुछ भी प्रेस कर देता हूँ, टैब दबाएंगे, फिर से टैब दबाएंगे, फिर से टैब दबाएंगे, फिर से टैब दबाएंगे। सीरियल नंबर हमने पहले ही डाल दिया था, कुछ भी डाल सकते हैं आप। अगर यहाँ पर आपको ये कुछ भी यहाँ पर खाली मिले तो इस तरह से आपको डालना ही होगा। सीरियल नंबर डाल दें, उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट कर दें, फिर येस, नेक्स्ट और फिर से नेक्स्ट, नेक्स्ट। photoshop 7.0 अभी install होने लगा है, बहुत जल्दी आप इसको डाल देंगे। बहुत ही ईजी है, सिंपल, और सब कुछ कर सकते हैं आप इसमें। ऐसा ना सोचें कि जो अपर वर्जन है, ठीक है, वो ज़्यादा अपडेट है, उसमें हम ये कर देंगे वो कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। शुरुआत हमेशा छोटे से ही होती है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा समय ले रहा है यहाँ पर, 80% हो चुका है। अब देखिए होने वाला है और ये हो चुका है। यहाँ से इसको कर देंगे फिनिश और यहाँ से इसको क्लोज कर दीजिएगा और ओके।
और ये देखिए अब हमारा फोटोशॉप हो गया है install. अब मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ, इसका हमारा काम ख़त्म हो चुका है। इसको भी साइड में रख देते हैं जी। तो अब आपको क्या करना है, फोटोशॉप, ये रहा हमारा फोटोशॉप, तो यहाँ से ले आता हूँ इसको डेस्कटॉप पे, ये आ गया। इस तरह से आप ड्रैग करके इसके शॉर्टकट यहाँ ला सकते हैं। तो चलिए एक बार इसको ओपन करके देखते हैं। डबल क्लिक करेंगे, ओपन होने लगेगा। बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है ये। ओके, ये देखिए। उसके बाद यहाँ से कंटिन्यू कर दें, यस, ओके, हो गया है हमारा photoshop 7.0 install. अब आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो को कुछ पर्सन देख रहे हैं, हो सकता है वो photoshop install करना जानते हों, पर लेकिन मैंने आपको बताया था जो बिगनर्स हैं जिनको नहीं आता, ये वीडियो मैंने उनके लिए बनाई थी, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे install कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से download कर लीजिएगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहे। मिलूंगा जल्दी आपसे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।